नमस्कार छात्रों, डिसेंट के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। मैं naresh sharma आपके लिए reet के परीक्षा में आने वाले जो अति महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनकी एक श्रृंखला आपके सामने लेकर के आया हूं। साल भर में आप लोगों ने जो अध्ययन किया है उस अध्ययन को बिल्कुल हमने यहाँ ब्रीफ करके आपको 15 मिनट में नाना प्रकार के जो क्वेश्चंस आपके डिजाइन होते हैं उनके एक सीरीज आपके सामने लेकर के आए हैं। तो देखिए हम यहाँ से शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपका छात्रों ये है, सबसे पहला क्वेश्चन आपका है one should not learn English. किसी को अंग्रेजी नहीं पढ़नी चाहिए क्योंकि it is the language of knowledge. <clears throat> तो ज्ञान की भाषा तो ये होती है। क्वेश्चन ये पूछा गया है कि one should not learn English language because, हर किसी को अंग्रेजी या किसी को अंग्रेजी का अध्ययन नहीं करना चाहिए क्योंकि it is the language of knowledge, ये ज्ञान की भाषा होती है, तो अनडाउटेडली ज्ञान की भाषा तो ये होती है। अगला क्वेश्चन, अगला विकल्प है आपका it is window to the world. तो यस, यानी कि दुनिया को देखने के लिए ये आपके लिए एक ओपन विंडो की काम कर, ओपन विंडो की तरह काम करती है, says Pandit Jawaharlal Nehru. It is the language of British rulers. अंग्रेजी भाषा को इसलिए नहीं पढ़ना चाहिए क्योंकि ये ब्रिटिश शासकों की भाषा है, गलत। It is the language of liberal, यानी कि it is the language of liberal, यह एक उदार और आधुनिक सोच वाली भाषा है, इनकरेक्ट। तो यही आपका करेक्ट आंसर है क्योंकि ये उस संदर्भ में सही नहीं बैठता है। छात्रों अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका ये है, the major objective of teaching English at primary level is. Major objective, सबसे बड़ा उद्देश्य। देखो ये चार शब्द आपको परीक्षा में पकड़ के रखने हैं, या तो मेजर लिखा है, या तो मेन लिखा है, या तो आइडियल लिखा है, या तो मोस्ट लिखा है, या तो बेस्ट लिखा है। तो वहां जब ऑल्टरनेटिव्स एक से ज्यादा करेक्ट होते हैं तो उनमें आपको जो श्रेष्ठतम होता है उसको निकालना है। तो मेजर वर्ड यहां लिखा हुआ है, तो क्वेश्चन आपका बना the major objective of teaching English at primary level is, यानी कि प्राथमिक स्तर पर अंग्रेजी भाषा शिक्षण का जो सबसे बड़ा उद्देश्य है वो क्या है? Using English in different situations of life, यानी कि जीवन के विभिन्न परिस्थितियों में अंग्रेजी भाषा का प्रयोग करना। तो प्राइमरी लेवल का बच्चा is unable to use the language at different situations of life, वो बच्चा तो काम में नहीं ले सकता, हालांकि वो टुकड़ों में कुछ वर्ड्स को इस्तेमाल कर सकता है।
Speaking English in British accent, primary level पे बच्चे को अंग्रेजी भाषा शिक्षण का ये मुख्य उद्देश्य है कि वो ब्रिटिश जो लहजा है उसके साथ उच्चारण करना सीखे नहीं। Scoring good marks in the exams, परीक्षा में वो क्या करके लाए, ज्यादा से ज्यादा मार्क्स स्कोर करे, या knowing the grammar of English, या अंग्रेजी भाषा की वो व्याकरण को जाने, तो व्याकरण को प्राइमरी लेवल पे इतना नहीं जान पाता है। यहां तो उद्देश्य आपका केवल क्या है, ये है। अगला क्वेश्चन छात्रों आपका, अगला क्वेश्चन आपका ये है, इन लर्निंग अ लैंग्वेज, भाषा अधिगम में स्टूडेंट्स टॉकिंग टाइम, विद्यार्थियों का बात करने का जो समय, समय होता है शुड बी इंक्रीज्ड, वो बढ़ा दिया जाना चाहिए, क्योंकि they use the target language for various purposes, वो भिन्न प्रकार के उद्देश्यों के लिए भाषा का इस्तेमाल करते हैं। या teachers feel relaxed while students are talking, शिक्षक आराम कर रहा होता है जबकि बच्चे बात कर रहे होते हैं, इनकरेक्ट। सवाल यह है कि भाषा अधिगम में विद्यार्थियों का बातचीत करने का, कम्युनिकेशन करने का समय बढ़ा दिया जाना चाहिए, क्योंकि they enjoy spending time talking with their friends, मित्रों के साथ वो क्या करते हैं, आनंद लेते हैं बातें करने में, अर्थात समय व्यतीत करते हैं। They can learn the correct pronunciation from each other, no, तो एक दूसरे से शुद्ध उच्चारण कहां से सीखेंगे। भाषा अधिगम में विद्यार्थियों के कम्युनिकेशन का समय छात्रों बढ़ा देना चाहिए, क्योंकि they use the target language for various purposes, क्योंकि वो अन्य अलग-अलग उद्देश्यों के लिए भाषा का क्या करते हैं, इस्तेमाल। अगला क्वेश्चन छात्रों आपका यहां ये है, while assessing a group work, जब आप एक ग्रुप वर्क का आकलन कर रहे होते हैं एज अ टीचर, तो a teacher should not focus on, तो एक शिक्षक को पर जोर नहीं देना चाहिए, किस पर, कोऑपरेटिव लर्निंग प्रोसेस, तो इस पर देना चाहिए। कोऑपरेटिव का मतलब यही हो गया आपका ग्रुप वर्क, तो उनके अधिगम की जो प्रक्रिया है उस पर ध्यान देना चाहिए, उसमें बच्चों का सहयोग करना चाहिए। असेसिंग ईच चाइल्ड्स वर्क, हर बच्चे के कार्य का अवलोकन करना चाहिए, आकलन करना चाहिए। Yes, taking initiatives in work, और हर काम को करने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए, टेकिंग इनिशिएटिव्स, यानी शुरुआत खुद को करनी चाहिए, ये भी करेक्ट है। सवाल पूछा गया है ग्रुप वर्क का आकलन करते समय शिक्षक को पर फोकस नहीं करना चाहिए, किस पर, शोविंग कंसर्न फॉर अदर्स, यानी कि औरों की चिंता नहीं करनी चाहिए, केवल उनकी चिंता करनी है, उनके बारे में बात करनी है जिनको शिक्षक के द्वारा ट्रेनिंग दी जा रही है, अर्थात उन्हें पढ़ाया जा रहा है। अगला क्वेश्चन देखें, a diagnostic test in English, अंग्रेजी में निदानात्मक जो प्रश्न, परीक्षण होता है, will help the language teacher to identify, ये भाषा के शिक्षक की को पहचानने में मदद करता है। किसको पहचानने में मदद करता है? Intelligent learners in the class, slow learners in the class, learning difficulties the learner faces in English, the topic which the learner has not learned by heart. No. तो जवाब हम क्या देंगे छात्रों यहां सी। भाई डायग्नोस जो होता है, देखिए जब भी हम बात करते हैं एक शिक्षक के कक्षा कक्ष में पढ़ाने की, तो सबसे पहले टीचर का जो टास्क होता है वो है बच्चों को मोटिवेट करने का। मोटिवेशन के बाद में सब्जेक्ट के प्रति बच्चे को आप मोटिवेट करते हैं, मोटिवेशन के बाद में आपकी टीचिंग आती है, उसके बाद में इवेल्युएशन आता है। और इवेल्युएशन में ये बात सामने आती है कि कौन बच्चा रैंक में कम है और किसकी रैंकिंग हाई है। कम वाले जो हैं उनको फिर टीचर क्या करता है, डायग्नोस, और डायग्नोस करने के बाद में अकॉर्डिंगली करिकुलम डिजाइन किया जाता है और बच्चों को क्या दी जाती है, आरटी रेमेडियल टीचिंग। तो इंटेलिजेंट जो लर्नर्स, देखिए डायग्नोस्टिक जो टेस्ट होता है, निदानात्मक जो परीक्षण होता है, वो भाषा शिक्षक की मदद करता है को पहचानने में, किसको, लर्निंग डिफिकल्टीज, अधिगम की वे कठिनाइयां that the learner faces in class, sorry in English, जो बच्चा अंग्रेजी सीखने में करता है। अगला क्वेश्चन छात्रों देखें, अगला क्वेश्चन आपका ये है, when a child learns a language naturally, जब एक बच्चा किसी भाषा को प्राकृतिक रूप से सीखता है विदाउट मच प्रैक्टिस, बिना ज्यादा अभ्यास के, तो इट इज कॉल्ड। तो इसको हम क्या कहते हैं? सबसे पहला तो यह है कि जो मदर टंग होती है, मातृभाषा होती है, जिसको हम एल वन बोलते हैं, मदर टंग बोलते हैं, फर्स्ट लैंग्वेज बोलते हैं, उसके बारे में एक लाइन आपको प्रॉपर याद रखनी है। कौन सी? The language which is acquired without formal training, ऐसी भाषा जिसको बिना औपचारिक परीक्षण के, सॉरी प्रशिक्षण के ग्रहण किया जाता है, उसको हम मदर टंग या फर्स्ट लैंग्वेज बोलते हैं। अब ये लिखा है कि when a child learns, जब एक बच्चा सीखता है भाषा प्राकृतिक रूप से, प्राकृतिक रूप से बिना किसी अभ्यास के, तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको लैंग्वेज लर्निंग, भाषा का अधिगम कहते हैं? नहीं। तो अधिगम कैसा होता है? अधिगम छात्र होता है फॉर्मल, वो कक्षा में होगा। लैंग्वेज अडाप्टेशन, भाषा का अनुकूलन, तो अनुकूलन कोई परिस्थिति देकर के होता है। लैंग्वेज जनरलाइजेशन नहीं, उसको बोलते हैं लैंग्वेज एक्विजिशन, यानी कि भाषा को बच्चा क्या करता है, अक्वायर करता है प्राइमरीली उसको सीखता है। अगला क्वेश्चन छात्रों आपका ये है, the communicative approach to teach English focuses on. अंग्रेजी भाषा शिक्षण में जो कम्युनिकेटिव अप्रोच होती है, जो सीएलटी अप्रोच होती है, वो पर बल देती है किस पर? The structural accuracy of the sentences, केवल वाक्यों की आपको क्या संरचनात्मक सटीकता जांचनी है? नहीं, जहां शब्द लिखा है कम्युनिकेटिव कम्युनिकेशन तो वहां सीधा प्रैक्टिकल प्रेग्मेटिक अप्लाइड व्यवहारिक बात करें। करेक्ट प्रोनाउंसिएशन ऑफ वर्ड्स, क्या शब्दों का शुद्ध उच्चारण करके कोई कम्युनिकेशन कर सकता है? सेंटेंस बोलने पड़ेंगे, पूरा वाक्य फ्रेम करना होता है। लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस, भाषाई दक्षता प्लस एन एबिलिटी, साथ ही साथ योग्यता किसकी? To use the language appropriately, भाषा को आप सही ढंग से भी इस्तेमाल करें। The practice of selected and graded structure patterns, no, केवल चुनिंदा कुछ पैटर्न दे दिए जाएं, कुछ स्ट्रक्चर्स दे दिए जाएं, केवल उन्हीं का अभ्यास करना। तो सही जवाब छात्रों linguistic competence plus an ability to use the language appropriately. अगला क्वेश्चन आप देखें, अगला क्वेश्चन छात्रों आपका ये है, while reading a learner, while reading पढ़ते समय, ए लर्नर नीड्स टू, एक अधिगमकर्ता को की आवश्यकता होती है किसकी? Guess the contextual meaning of new words to understand the text, यानी कि टेक्स्ट को समझने के लिए जो नए नए शब्द आ रहे हैं केवल उनके अर्थ का अनुमान लगाना, तो अनुमान लगाना ये इसमें इनकरेक्ट है। पढ़ते समय लर्नर को की आवश्यकता होती है तो केवल शब्दों का अर्थ समझने के लिए अनुमान नहीं लगाना आपको। ट्रांसलेट द रिटन सिंबल्स, लिखे हुए जो सिंबल हैं उनको अनुवाद करना into corresponding sounds to grasp their meaning, अर्थ जानने के लिए इनकरेक्ट। परसीव देखना एंड डिकोड लेटर्स, और लेटर्स को सरल बनाना in order to read words, incorrect. तो करेक्ट आंसर आपका है छात्रों understand every word to grasp the meaning of the text, यानी कि टेक्स्ट में जो अर्थ दे रखा है उसको समझने के लिए प्रत्येक शब्द को समझना, अंडरस्टैंड एवरी वर्ड, प्रत्येक शब्द को समझना, टू ग्रेस्प द मीनिंग, अर्थ जानने के लिए किसका, ऑफ द टेक्स्ट। छात्रों अगला क्वेश्चन आपका ये है, अगला क्वेश्चन आपका ये है, causes of spelling errors are, यानी कि वर्तनी में जो अशुद्धियां होती हैं, जो त्रुटियां होती हैं, उसका कारण क्या है? साइलेंट लेटर्स। कहीं सी लिखा होता है के की ध्वनि करता है, कहीं के लिखा रहता है के की ही ध्वनि करता है। कहीं आप साइकोलॉजी का स्पेलिंग अगर लिखते हैं तो आपको ये पी क्या रहता है साइलेंट, और ध्वनि कहां से आती है, से से। मतलब causes of spelling errors are, एक तो साइलेंट लेटर्स तो छात्रों यस, पुअर प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल करेक्ट। अगर टीचर का उच्चारण खुद का ही गलत होगा, अशुद्ध होगा, एक्सेंट सही से नहीं लगाए जाएंगे, स्ट्रेस सही नहीं लगेगा, प्रोनाउंसिएशन करेक्ट नहीं होगा, तो बच्चे क्या करते हैं, रोल मॉडल होता है टीचर तो ऐसे ही इमिटेट करते हैं और गलत लिखते हैं। वन लेटर डिफरेंट साउंड्स, यानी कि वर्ण एक होता है लेकिन ध्वनि अलग करता है। हर जगह सी की ध्वनि यही थोड़ी होती है, यहां तो ये से की ध्वनि करता है लेकिन क्लास में ये क की ध्वनि करता है। तो जवाब छात्रों आपका क्या है, ऑल ऑफ द अबो। देखो अगला क्वेश्चन आपका ये है, अगला क्वेश्चन छात्रों आपका ये है, a good teacher is one, एक अच्छा शिक्षक वही होता है हु जो गिव्स देम यूजफुल इंफॉर्मेशन, जो बच्चों को ज्यादा से ज्यादा उपयोगी सूचनाएं देता है, incorrect. Explains concepts and principles, अवधारणाओं और सिद्धांतों की व्याख्या करता है, व्याख्या तो सारे टीचर ही करते हैं। Gives printed notes to students, विद्यार्थियों को प्रिंटेड नोट्स बांटता है, इनकरेक्ट, ये तो सारे ही बांट देते हैं। Gives them ample opportunities to learn, ऐसा शिक्षक अच्छा होता है जो बच्चों को ज्यादा से ज्यादा अवसर प्रदान करता है, किसके लिए, सीखने के लिए। अगला क्वेश्चन छात्रों आपका ये है, a passage will be given in the question paper. Question paper में एक पैसेज आपको मिलेगा और उस पैसेज में से ना तो हमारे सिलेबस में सिनोनिम्स है, ना हमारे सिलेबस में एंटोनिम्स है, ना ही हमको किसी प्रश्न का जवाब यहां से निकाल करके देना है। हमें केवल कुछ यहां से ईडियम पूछा जा सकता है, यहां से आपका सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, यहां से आपका कंजंक्शन का एक प्रश्न पूछा जा सकता है और यहां से आपका मॉडल का एक क्वेश्चन निकालते हैं। तो ये रहा छात्रों आपका क्वेश्चन नंबर वन। देखो आप, ये फैलेसी का क्वेश्चन आ गया। A rooster crows every morning at five. Rooster बोलते हैं कॉक, मुर्गे को बोलते हैं। तो मुर्गा प्रत्येक सुबह पांच बजे बांग देता है। देन द सन राइजेज, और तब सूर्य उदय होता है। इट इज अज्यूम्ड, ऐसा मान लिया जाता है, दैट द रूस्टर्स क्रोविंग, के मुर्गे का बांग देना causes the sun to rise, उसके कारण ही सूर्य उदय होता है। दरअसल घटनाएं होती हैं दो। देखो फैलेसी का अर्थ होता है इनवैलिड रीजनिंग, जो स्टेटमेंट आप कहते हैं अगर उसके लिए आर्गुमेंट कैसा रहता है, अतार्किक। अगर तर्क जो देते हैं आप वो अगर इनवैलिड होता है तो छात्रों उसी को हम फैलेसी बोलते हैं, और अगर बात बिल्कुल पुख्ता सही होती है तो उसको फैक्ट बोलते हैं। झूठ हुआ तो वही फैलेसी, सत्य है तो वो फैक्ट है। अब मैंने आपको कहा कि तो कोई दो घटनाक्रम होंगे, घटनाक्रम ए और घटनाक्रम बी।
और ये दोनों घटनाक्रम क्या है, वन आफ्टर वन, एक के बाद एक घटित होता है। अगर घटनाक्रम दो के लिए घटनाक्रम एक को रिस्पॉन्सिबल माना जाए, इसको अगर इसके लिए जिम्मेदार माना जाए कि पहले ऐसा हुआ तब जाकर के ऐसा हुआ है, इसको हम बोलते हैं छात्रों पोस्ट हॉक फैलेसी। इसको हम बोलते हैं छात्रों पोस्ट हॉक फैलेसी। तो ये आपका जवाब है। वैसे भी पोस्ट का अर्थ जानते हैं हम, बाद होता है। तो घटनाक्रम दो होते हैं, घटनाक्रम ए को घटनाक्रम बी का अगर कारण मान लिया जाए तो वो पोस्ट हॉक फैलेसी होता है। फॉल्स कॉज में क्या होता है, जो आपको स्टेटमेंट दिया जाएगा उसके जो लॉजिक आपका होगा या रीजनिंग जो होगी, जो आर्गुमेंट होता है वो व्याख्या गलत करता है। इक्विवोकेशन में क्या होता है कि दो अलग-अलग वाक्य आपको दिए जाएंगे और दो अलग-अलग वाक्यों में शब्द एक ही दो बार रिपीट हो जाएगा। एक शब्द दोनों वाक्यों में सेम स्थिति में आएगा, लेकिन वो दोनों जगह दोनों प्रेमाइसिस में दोनों आर्गुमेंट्स में अलग-अलग अर्थ देता है। जैसे हिंदी में श्लेष और अंग्रेजी में पन अलंकार होता है, उसको बोलते हैं इक्विवोकेशन। एक होता है छात्रों फैलेसी ऑफ हेस्टी जनरलाइजेशन। हम एक या दो बिंदुओं के ऊपर, एक या दो चीजों के ऊपर, एक या दो स्थितियों या मनुष्यों के ऊपर एक्सपेरिमेंट करते हैं और उसको डायरेक्ट हम क्या करते हैं, पूरी कम्युनिटी यानी पूरे समुदाय के ऊपर अप्लाई कर देते हैं, तो फिर उसको छात्रों हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं हेस्टी जनरलाइजेशन। और अगर इसका हम अपोजिट कर दें तो इसको हम क्या बोलते हैं, फैलेसी ऑफ डिवीजन। तो छात्रों अगला क्वेश्चन देखें, actions speak louder than words. काम ज्यादा तेजी से बोलते हैं शब्दों के बजाय। तो ईडियम का क्या अर्थ है? To make a bad situation worse, बद से भी बदतर करना नहीं, better to show than tell, यानी कि दिखावा ज्यादा अच्छा है बोलने के, incorrect. The worst possible situation, सबसे बेकार संभावित स्थिति नहीं। Actions speak louder than words, शब्दों से ज्यादा एक्शन बोलते हैं। इसका मतलब बिलीव व्हाट पीपल डू, भरोसा उस पे करें जो लोग करते हैं, नॉट और उस पे नहीं व्हाट दे से, जो वो कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन छात्रों आपका ये है, the teacher as well as his students ready to गो और आएगा यहां, go on an educational tour. तो छात्रों सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का क्वेश्चन है और वर्ब यहां पूछ रहे हैं। वर्ब के तुरंत पहले का सारा का सारा आइटम क्या रहता है, वर्ब का सब्जेक्ट। अगर जब भी कभी दो कर्ता अथवा दो नाउन अथवा दो subjects as well as like besides with, as well as like besides with along with together with in addition to and not governed by guided by headed by led by controlled by accompanied by rather than और अनलाइक से जुड़ते हैं तो वर्ब हमेशा इनके पहले वाले सब्जेक्ट के हिसाब से आती है। बोले वर्ब टीचर के हिसाब से आएगी, स्टूडेंट्स के हिसाब से नहीं आएगी। स्टूडेंट्स के हिसाब से लिखते हैं तो वर्ब बहुवचन आएगी, टीचर के हिसाब से लिखते हैं तो एक वचन आएगी। और वे ही वर्ब एक वचन अथवा सिंगुलर होती है जिनके अंत में एस दिया गया होता है, जैसे is, was, does, has first verb के साथ एस आई एस। तो छात्रों ये दोनों तो हो गई आपके आउट क्योंकि इनके अंत में एस नहीं है। अब बच कितने गए, दो। अब हैज के बाद या तो नाउन लिखा है तो हैज लिखें, या वर्ब का तीसरा फॉर्म लिखा है तो हैज लिखें, ये भी आउट। तो करेक्ट आंसर क्या है आपका, इज। छात्रों अगला क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन देखें आप। Which out of the following shows advice, निम्न में से सलाह कौन बताता है? You should work hard, you must go there. अब देखो मस्ट किसको बताता है, सर्टेनिटी को बताता है, डिडक्शन को बताता है। मस्ट आपके मॉरल ऑब्लिगेशन को बताता है, लीगल ऑब्लिगेशन को बताता है, कंपल्सन को शो करता है। कैन जो होता है ये आपके सरप्राइज को बताता है, पजलमेंट को बताता है, एफिशिएंसी को शो करता है, एबिलिटी को बताता है, कैपेसिटी को बताता है और इनफॉर्मल परमिशन रिक्वेस्ट को शो करता है। अब आपका आ गया विल, तो विल किसको बताएगा? फ्यूचर प्लान को बताता है, प्रॉमिस को बताएगा, डिटर्मिनेशन और थ्रेट को बताता है। शुड जो आपका होता है ये आपके एडवाइस को बताएगा, सजेशन को बताएगा, डिजायरेबिलिटी को शो करता है। लेस्ट के साथ में भी शुड आता है। और इनडायरेक्ट बनाते समय शैल का हम क्या करते हैं, शुड, तो बोले फ्यूचरिटी में भी ये काम में आता है। अगला क्वेश्चन छात्रों आप देखें, एवरी वन हिज नेम, ये फिर एग्रीमेंट का क्वेश्चन है। अगर वाक्य का subject someone somebody something, no one nobody nothing, anyone anybody anything, everyone everybody everything होता है तो इनके साथ में वर्ब सदैव सिंगुलर आती है और सिंगुलर वर्ब वे ही होती है जिनके अंत में एस होता है। Is, was, does, has first verb के साथ एस आई एस, तो ये तो बाहर है, ये भी आपका बाहर है, बच कितने गए, दो। अब इन दो में आपको एक को क्लिक करना है। नो ऐसी वर्ब है परसेप्शन वाली जिसका कंटिन्यूअस टेंस नहीं बनता है। Smell, hear, see, feel, taste, know है, अंडरस्टैंड है, रिमेंबर है, फॉरगेट है, ऐसी वर्ब है जिनका प्रोग्रेसिव टेंस नहीं बनता है, तो ये आउट है, तो जवाब आपका क्या है? नोज। अगला क्वेश्चन छात्रों आप देखें, हाँ तो इस तरह से एक आपको पोइट्री का एक एक्सट्रैक्ट मिलेगा, मतलब आपको एक पोइट्री का पैसेज मिलेगा, यानी कि आपको एक क्या मिलेगी? अननोन पोयम, और इस पोयम में से दो चार पांच क्वेश्चन निकालने की कवायद रहेगी। बोले राइम स्कीम का प्रश्न आपको यहीं से निकालना है, राइम स्कीम का क्वेश्चन आप यहीं से निकालेंगे। सिमली मेटाफर का भी संभावित यहीं से निकालते हैं, अलिट्रेशन एसोनेंस का भी संभावित यहीं से निकालते हैं, और बाकी जो आपके पांच टर्म और बच जाते हैं उनको वो अलग से पूछते हैं। तो मैंने क्वेश्चन लिखा, he is an architect of his own fate, वह अपने भाग्य का खुद कौन है? आर्किटेक्ट। तो यहां छात्रों फिगर ऑफ स्पीच कौन सा है? सीधा ही किसी को रूप देना, when a direct form is given to someone और समथिंग, जब किसी वस्तु या व्यक्ति को सीधा का सीधा फॉर्म देते हैं तो छात्रों उसको हम क्या बोलते हैं? मेटाफर। सिमली जब लिखेंगे तो उसमें दो विजातीय चीजें तो होंगी हिट्रोजीनियस, लेकिन उसमें लाइक और एज भी लिखा होना चाहिए जो यहां नहीं है। पर्सोनिफिकेशन में निर्जीव चीजें और भाव ऐसे ट्रीट करते हैं कि मानो वे ह्यूमन बीइंग हों, तो ये होगा नहीं। जवाब क्या है आपका? मेटाफर। अगला क्वेश्चन देखें छात्रों आप, अगला क्वेश्चन आपका ये है, as hard as a stone, इतना कठोर जितना पत्थर। अगर आपको फ्रेज में या सेंटेंस में एज लाइक लिखा हुआ मिले तो वो क्या होता है? सिमली। छोटी सी बात आपको यहां ये याद रखनी है कि as hard as a stone, इतना कठोर जितना पत्थर, तो जिसकी उपमा दी जाती है उसका सदैव फ्रेज या सेंटेंस में होना हंड्रेड परसेंट अनिवार्य होता है, जबकि जिसकी उप-, जबकि जिसको उपमा देते हैं वो सदैव लिखा है, ऐसा अनिवार्य नहीं। तो ये आपके तीनों क्या हैं? इनकरेक्ट। अगला क्वेश्चन देखें छात्रों, अगला क्वेश्चन ये है, the ears of death are deaf, यानी कि मृत्यु के कान कैसे हैं? बहरे हैं। मृत्यु के कान, तो डेथ को अंडरलाइन करके पूछ लिया अलंकार कौन सा है। जब भी कोई निर्जीव चीज और भाव ऐसे ट्रीट करें कि मानो वो ह्यूमन बीइंग है, तो उसको हम छात्रों क्या बोलते हैं? Personification. The ears of death, तो मृत्यु तो महज क्या है? एक भाव है, एब्स्ट्रैक्शन है।
अगला क्वेश्चन छात्रों आपका ये है, अगला क्वेश्चन आपका ये है, this city now does like a garment. यह शहर अब बिल्कुल गारमेंट यानी कॉस्ट्यूम्स, वस्त्रों के समान है। जब भी वाक्य में लाइक और एज लिखा है तो अलंकार कौन सा बनता है? सिमिली। अगला क्वेश्चन देखें, earth has not anything, earth has not anything to show more fair. धरती के पास और कुछ ज्यादा सुंदर दिखाने के लिए नहीं है। तो दिखाने का, देखने, ये सारे एक्टिविटीज किसके हैं? ह्यूमन बींग्स के। यहां अर्थ छात्रों क्या है? पर्सोनिफाइड है। अगला क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन आपका ये है, the given poem is an example of. दी गई कविता किसका उदाहरण है? तो कविता प्रोज नहीं होती, प्रोज नहीं होती। और ड्रामा किसका पार्ट है? प्रोज का। शॉर्ट स्टोरी किसका है? प्रोज का है। अब एलिजी जो होती है उसमें पंक्तियों की संख्या सीमित नहीं होती, जबकि सोनेट में पंक्तियां होती है 14। और ऊपर जो पोएम लिखी है छात्रों उसमें पंक्तियों की संख्या कितनी है? 14। तो जवाब क्या है आपका? सोनेट। अगला क्वेश्चन आप देखें, the rhyme scheme of the last four lines is. अब इसके लिए आपको पोएम के पास चलना ही पड़ेगा। अंत की जो चार पंक्तियां हैं उनकी तुकबंदी क्या है, उनकी राइम स्कीम क्या है, वो आपको निकालनी है। तो ये छात्रों आपकी पोएम की लास्ट फोर लाइंस, ये पोएम की आखिर की क्या है? फोर लाइंस हैं। ये आपकी, ये आपकी फोर लाइंस है, ये आपकी चार पंक्तियां हैं। जब भी हम राइम स्कीम निकालते हैं तो पंक्ति के अंत में जो अंत का जो शब्द दिया गया होता है उसका उच्चारण करके सुनते हैं, और उच्चारण चाहे जो भी आए उसको छात्रों हम ए मानते हैं। तो डीप में क्या है? ए है। अब ये डीप ना होकर के डॉप होता तब भी ए ही होता, इसका उच्चारण वॉट एवर इट में कम, कुछ भी आए आप ए माने। अगली ही लाइन में आखिरी शब्द का भी उच्चारण करके सुनेंगे, अगर उच्चारण उससे मैच कर गया तो ए और मिसमैच है तो बी। तो वहां छात्रों आपका उच्चारण है डीप, बड़ाई की ध्वनि, और यहां क्या है? विल, छोटा ही। अब जैसा डीप ऐसा ही क्या है? अस्लीप, और जैसा विल ऐसा ही क्या है? स्टिल। तो छात्रों जवाब क्या है आपका? ए बी ए बी। और जब कोई राइमिंग ऐसे आती है एक छोड़ के एक, तो उसको छात्रों हम ऑल्टरनेट राइम बोलते हैं। ऑल्टरनेट का मतलब एक छोड़ के एक, एक छोड़ के एक। तो करेक्ट जवाब आपका इसका, करेक्ट आंसर आपका हो गया ए बी ए बी। अगला क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन आपका ये है, which out of the following is not the feature of a sonnet. Sonnet की निम्न में से विशेषता कौन सी नहीं है? तो परीक्षा में इस बात का विशिष्ट आपको ध्यान रखना है कि नॉट ट्रू और ट्रू लिखे आते हैं और वो कंफ्यूज करते हैं। तो जो इसके अगेंस्ट में है, जो अनफेवरेबल है, वो आपको निकालना है। It has 14 lines correct, 14 पंक्तियां होती हैं सोनेट में। It has a certain rhyme scheme correct, इसकी एक नियत या निश्चित तुकबंदी होती है। It is not identified by its subject matter, इसको विषय वस्तु से नहीं पहचान सकते। और it is identified by its subject matter, इसको विषय वस्तु से पहचाना जा सकता है। तो विषय वस्तु से इसको नहीं पहचानते हैं, बल्कि किसको पहचानते हैं? एलिजी को। एलिजी जो होती है उसको विषय वस्तु से पहचान सकते हैं, सोनेट को विषय वस्तु से नहीं पहचाना जा सकता है। ये बात तो फेवर में है, लेकिन लिखा हुआ है कि इसको विषय वस्तु से पहचाना जा सकता है, तो यही आपका आंसर है, यही गलत है, यही आपके क्वेश्चन के फेवर में नहीं है, सोनेट के फेवर में नहीं है। अगला क्वेश्चन है लव्स लेबर्स लॉस्ट, शेक्सपियर का एक प्ले है लव्स लेबर्स लॉस्ट, एक है लव्स लेबर्स वन। अब यहां आपको उदाहरण बताना है ये किसका है। शब्द के प्रारंभ में अगर व्यंजन की ध्वनि की पुनरावृत्ति होती है, कहां? केवल प्रारंभ में, प्रारंभ में ही अगर होती है पुनरावृत्ति, when a consonant sound is repeat in the beginning of a word, शब्द के प्रारंभ में व्यंजन की ध्वनि की पुनरावृत्ति हो तो उसको हम अलिट्रेशन नहीं तो हेड राइम नहीं तो उसको हम इनिशियल राइम बोलते हैं। तो जवाब क्या है छात्रों? अलिट्रेशन। अगला क्वेश्चन आप देखें, ये आपका अगला क्वेश्चन है। देखो अवेट्स अलाइक, ये दो शब्द हैं, इनमें अलंकार आपको निकालना है। और जब भी स्वर की ध्वनि अवेट्स अलाइक दोनों में ही आधा ए, इसको बोलते हैं अनस्ट्रेस्ड है, और दोनों में इसकी ध्वनि आ रही है, तो स्वर की ध्वनि की पुनरावृत्ति अगर प्रारंभ में हो तो उसको छात्रों एसोनेंस बोलते हैं। लेकिन कौन सा? इनिशियल, क्योंकि ये पुनरावृत्ति बीच में भी होती है तब मीडियल बोलते हैं, और अंत में होती है तब इसको हम टर्मिनल या फाइनल बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो आप, अगला क्वेश्चन छात्रों आपका ये है, identify the underlined sound in the word philo S O P H Y. इसमें आपको जो ओ है ये आइडेंटिफाई करना है, तो विकल्प आपको मिले ऐसे, ये आपके विकल्प हैं। तो करेक्ट आंसर क्या है? उच्चारण होता है फिलॉसफी, फिलॉसफी यानी कि आधा ए आता है, हलंत का ए आता है, अनस्ट्रेस्ड ए आता है। अगला क्वेश्चन छात्रों आपका ये है, अगला क्वेश्चन आपका ये है, ओड साउंड आउट, इनमें से विसंगत ध्वनि आपको छांटनी है जिसमें डिफरेंट साउंड है। फ्राइड बोलेंगे तो आपको आई की ध्वनि आएगी डिप्थोंग, स्लाइस बोलेंगे तो आपको आई डिप्थोंग की ध्वनि आएगी, माइस बोलेंगे तो आई डिप्थोंग की आवाज आएगी, लेकिन क्रीम बोलेंगे तो बड़ा ई की ध्वनि आती है। तो this is the correct answer. अगला क्वेश्चन छात्रों और देखें, ये लो, ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, आइडेंटिफाई, फाइड नहीं आएगा यहां, identify the underlined sound of the word, इस शब्द में आपको रेखांकित ध्वनि निकालनी है। तो रेखांकित ध्वनि बताइए, या तो ये, या तो ये, या तो आपका ये, या तो फिर आपका ये और ये। तो इसका उच्चारण करते छात्रों break, correct answer is this. अगला क्वेश्चन आप और देखें, place of, place of articulation is based on, यानी कि व्यंजन की छात्रों जो ध्वनियां होती हैं हमारी 24, वो जो 24 साउंड्स आपके व्यंजन के होते हैं उनको हम दो भागों में डिवाइड करते हैं, मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन के हिसाब से और प्लेस ऑफ आर्टिकुलेशन के हिसाब से। अब आर्टिकुलेशन के उच्चारण के स्थान के आधार पर, यानी कि उच्चारण का जो स्थान होता है इस बात को डिटरमाइन करने वाले फैक्टर होते हैं दो, कौन से? टीथ और टंग। तो जवाब क्या है आपका? सी। जब क्वेश्चन ये आ जाए कि मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन, तो that is determined by the air passage, और इसको डिटरमाइन किससे करते हैं? टीथ और टंग दोनों से करते हैं। अगला क्वेश्चन छात्रों आपका ये है, which out of the following is a glottal sound. तो आपको इनमें से ग्लोटल का मतलब there is a narrowing between the vocal cords, गले वाली जो ध्वनि है वो आपको निकालनी है। तो ध्वनि छात्रों आपकी देखो इनमें आइडेंटिफाई करेंगे, न हो गया, ले हो गया, टे हो गया और है हो गया। अब ये तीनों के तीनों जो साउंड होते हैं, टेडे, सेजे, नेले, ये तीनों के तीनों आपके होते हैं छात्रों एल्वेलर, यानी कि tip of the tongue touches the teeth ridge. तो करेक्ट जवाब आपका क्या है? है। तो आज का अपना छात्रों इतना, ज्यादा से ज्यादा आप इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you very much.